कि वायरिंग करने के लिए हैं से हमसे का वाय लगाना पड़ता है तारके वायर को एक सिरे से हट का दूसरे सिसाइभ तक असनी से Weg से अецमी मैं इसमे क्या होता है कि यह कुला हुआ है जिससे शेप ती म tread लग सकता है दूसरा ही कि अगर वायर कहीं कटा है तो उन्दर शॉक सरक्रिट भी हो जाएगा तिसरा ही है कि इसका एज जो है वो शार्प है जिससे क्या हो सकता है कि वायर में इसक्रेच आ सकता है और इसमें करेंट आ सकता है इसके लिए हमने छोटा से चेंज गया है अब आप देख सकते हैं उसी वा करेंट नहीं जाएगा और सौक सरक्रिट नहीं होगी दूसरा यह है कि इससे ठोड़ी बढ़ जाएगी क्योंकि दर के काम करते तो डहां करन लगे अब इससे आसानी काम भी हो जाएगा और तिसरा यह है कि इसका जो एज था ना जिसका शार्प रहता था जो वायर को छील तो उसे क्वालिटी खराव हो जाती थी इस पर हीट स्लिप चड़ा दिया है इसे क्वालिटी भी आगे अगे